बिहार में विधानसभा के चार सीटों पर उपचुनाव को लेकर हुए वोटिंग के बाद आज मतों की गणना होनी है। मतगणना से पहले तमाम उम्मीदवार मतगणना केंद्र पर पहुँचने लगे हैं। इस बीच गया के Belaganj विधानसभा सीट से राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार Vishwanath Yadav मतगणना केंद्र पर पहुँचे। Vishwanath Yadav ने मतगणना केंद्र पर पहुंचकर यह कहा है कि विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने जितना प्यार दिया है और जितना विश्वास जताया है, आज उसका छोटा सा आकलन है, वहीं देखने आए हैं। कितने मार्जिन से चुनाव जीत रहे हैं के सवाल पर Vishwanath Yadav ने कहा कि थोड़े इंतजार कीजिए, सब कुछ सामने आ जाएगा।
का क्या कहना चाहेंगे?
आज काउंटिंग है, क्या कहना चाहेंगे?
अब मतगणना के केंद्र पहुँचे हैं, क्या कहना?
चलिए,
क्या उम्मीद है?
क्या?
जितना लोगों ने प्यार दिया है, विश्वास जताया है, बस उसका एक छोटा सा आंकलन है, वही देखने करने आए हैं।
क्या लगता है कितने मार्जिन से जीत होगी?
ये तो आप बताएँगे, कुछ देर इंतज़ार कर लीजिए, आप खुद ही अनाउंसमेंट कर रहे होंगे।
क्या प्रशासन के व्यवस्था पर आप क्या कहेंगे?
प्रशासन उनकी है, हम तो सरकार के खिलाफ चुनाव लड़ते हैं। प्रशासन ने हमारे सैकड़ों कार्यकर्ताओं को पकड़ा, उनको थाने में बंद किया, हमारे इलेक्शन को डिस्टर्ब किया, हमको परमिशन देने में बड़ी कोताही की। हम लोग जिस बात की उम्मीद भी नहीं करते थे वही हुआ। चलो कोई बात नहीं, आज वक्त आपका है, आप कर लीजिए, लेकिन इस बात को ख्याल रखिएगा, इस जोर जुल्म के टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है और आज तक संघर्षशील रहे हैं, आगे भी वही कायम रहेगा।
अच्छा Belaganj की सीट कांटे की टक्कर की बताई जा रही है। क्या कितने आप हैं?
जो आपको एहसास है, कांटा है, ऊपर है, नीचे है, थोड़ा वक्त इंतज़ार कर लीजिए, तीन घंटे में आपको सारा चित्र जो है वो साफ दिखेगा। बहुत बहुत।
आपको बता दें कि गया के Belaganj विधानसभा सीट से राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार के तौर पर जहानाबाद के सांसद व Belaganj के पूर्व विधायक सुरेंद्र यादव के बेटे Vishwanath Yadav मैदान में थे, तो वहीं जनता दल यूनाइटेड के टिकट पर बिंदी यादव की पत्नी व जेडीयू की पूर्व एमएलसी मनोरमा देवी मैदान में रही। जनसुराज के मोहम्मद अमजद के चुनावी मैदान में उतरने के बाद मुकाबला त्रिकोणीय हुआ और आज Belaganj की जनता ने जनादेश किसे दिया है, इसका नतीजा आने वाला है। Ashish Gupta, today Bihar news, Gaya.